Hello friends, welcome to my channel Examtayari. आज की वीडियो में हम हिस्ट्री का थर्ड चैप्टर देखेंगे, जो कि है भोजन संग्रह से उत्पादन तक, यानी किस तरह से आदि मानव जो है उसने भोजन का संग्रह करना सीखा पहले और उसके बाद उसका उत्पादन करना सीखा। आपने लास्ट चैप्टर में देखा था कि जो आदि मानव है वो क्या हो गया था, एक आखेट संग्रह बन संग्राहक बन गया था। अब क्या है, उसने इस, इस चैप्टर में हम देखेंगे कि उसने बहुत सारी फसलों को उगाना भी सीख लिया, विभिन्न प्रकार के भोजन। ठीक है, तो देखिए हम लोगों ने आज की डेट में हम क्या है, बहुत अलग अलग तरह के भोजन खाते हैं, बहुत अलग अलग तरह की फसलें जो हैं वो उगाई जाती हैं, लेकिन शुरुआत में ऐसा नहीं था। ठीक है, किसान विशेष फसल विशेष क्षेत्रों में ही उगाते हैं। यही नहीं, पशु भी जो है वो क्या है, अपने अलग-अलग वातावरण के हिसाब से अलग-अलग जगह पर पाए जाते हैं। तो जलवायु जो हो गई उसका बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है, चाहे हम खेती की बात करें, चाहे हम जानवरों की बात करें, यानी जानवर जो होते हैं वो किसी भी स्थान पर वही जानवर पाले जाते हैं जो वहाँ की जलवायु में पाए जाते हैं। तो हमारा जो भोजन का उत्पादन है वो हमेशा से ऐसा नहीं था। ठीक है, खेती और पशुपालन की शुरुआत कैसे हुई, तो हमने अभी चैप्टर टू में क्या पढ़ा था कि दुनिया की जलवायु में एकदम से बदलाव आया था और हरे भरे जो मैदान थे वो होने लगे, जिसकी वजह से वनस्पति और पशुओं को जो है नई नई वनस्पति उगने लगी, पशुओं को भी भोजन मिलने लगा। लोगों का ध्यान कुछ बातों की ओर गया, जैसे खाने योग्य वनस्पति कहाँ कहाँ मिल सकती है, बीज कैसे अपनी डंठल से टूटकर गिरते हैं और गिरे बीजों का अंकुरण और उनसे पौधों का निकलना आदि, इन सारी बातों का ध्यान जो है आदि मानव जो थे उनका इन सारी बातों पे ध्यान गया। इसी तरह उन्होंने पौधों की देखभाल करनी शुरू कर दी होगी और चिड़ियों और जानवरों से पौधों की सुरक्षा की होगी ताकि वे ठीक से बढ़ सके और उनके बीज पक सके। इस प्रकार धीरे धीरे वो कृषक बन गए। ठीक है, तो उनने क्या चीज़ें सारी नोटिस की, क्योंकि आप जब आपके आसपास चीज़ें होती रहेंगी तो आप नोटिस करोगे ना कैसे क्या हो रहा है। तो इस तरह से उन्हें पता चल गया कि जब वो कुछ खाते थे, बीज गिर गया तो वहाँ पेड़ निकल आता था, तो उन्हें पता चल गया कि ये जो बीज होता है इससे वो पौधा निकल आता है। तो इस तरह से वो कृषक बन गए। अब इसी तरह लोगों ने अपने घरों के आसपास चारा रखकर जानवरों को आकर्षित कर उन्हें पालना भी शुरू कर दिया। और सबसे पहले जो उन्होंने जानवर पाला था वो कुत्ते का जंगली पूर्वज था। धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय और सुअर जैसे जानवरों को भी अपने घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ठीक है, और इस तरह से वो क्या पशुपालक बन गए, क्योंकि अब उन्होंने पशुओं को पालना भी सीख लिया। उन्हें पता चल गया कि पशु जो हैं वो क्या खाते हैं, तो वो चीज़ उन्हें दिखाते थे, अपने घर के आसपास रखते थे, वो आकर्षित होते थे और वो उनके पास आ जाते, फिर वो उनको पालने लगे, क्योंकि उनको पता चल गया था कि पशु जो हैं उनसे हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं।
बसने की प्रक्रिया क्या है? लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों को देखभाल करने को बसने की प्रक्रिया का नाम दिया, क्योंकि एक तरीके से जैसे आज की डेट में हम लोग बस गए हैं ना, रहने लगे, घर में रहने लगे हैं, अन्य जो है वो उगाने लगे हैं, जानवर पालने, तो ये सब वो लोग भी करने लगे, तो उसको बसने की प्रक्रिया का नाम दिया। अब देखो, लोगों ने उन्हीं पौधों को, लोग जो थे उन्हीं पौधों को चुनते थे जिनसे बड़े दाने वाले अनाज पैदा होते थे, साथ ही जिनकी मजबूत डंठल अनाज के पके दानों के भार को संभाल सकते थे। ऐसे पौधों के बीज को संभाल कर रखा जाता था ताकि फिर से उगने के लिए, उगाने के लिए उनके गुण सुरक्षित रह सकें। ठीक है, उन्हें ये भी पता चल गया था कौन से पौधे जहरीले हैं और कौन से सही हैं, तो वो जो है खाने योग्य होते थे उनको ही उगाते थे। इसी तरह जानवर में भी वो केवल अहिंसक जानवर जो थे उन्हीं को वो पाला करते थे। तो इससे क्या पता चला कि कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसलों में कौन सी फसल जो थी वो सबसे पहले उन्होंने उगाई थी, वो थी गेहूँ तथा जौ। ठीक है, तो ये इम्पॉर्टेंट है कि सबसे पहले कौन सी फसल उगाई गई थी। उसी तरह सबसे पहले जो जानवर उन्होंने पाला था वो था कुत्ता, और उसके बाद उन्होंने भेड़ बकरी आदि पाले थे। तो यहाँ पे ये इम्पॉर्टेंट बात है। नेक्स्ट क्या हुआ कि एक नवीन जीवन शैली का प्रारंभ हुआ, नई तरह से जीना उन्होंने सीख लिया। अनाज को भोजन और बीज दोनों ही रूपों में बचाकर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को इसके भंडारण की बात सोचनी पड़ी। अब उन्हें क्या है, फसल, हर फसल तो अलग-अलग मौसम में होती है, तो वहाँ तक इंतज़ार करने के लिए उसके बीज को संभालना ज़रूरी है। तो इसके लिए उन्होंने क्या भंडारण की बात सोची और बहुत से इलाकों में लोगों ने बड़े-बड़े बर्तन बनाए मिट्टी के, ठीक है, टोकरियाँ बुनी या फिर ज़मीन पे खड्डे खोदे कि वहाँ पर जो है वो जो बीज है उनको संभाल के रखेंगे ताकि फिर आगे चल के जब उनके हिसाब से मौसम होगा तो वो उसे उगाएंगे। तो अब क्या है, वो भंडारण करने की यानी संग्रह करने की चीज़ों को भी सीख गया था। जानवर, अब जानवर क्या थे, उनके लिए चलता फिरता एक खाद्य भंडार थे, क्योंकि वो तो जानवर को भी अभी खाते ही थे। तो जानवर उनको पता था बच्चे देते हैं, अब उनकी संख्या बढ़ती है, तो उन्होंने क्या किया कि पशुपालन भोजन के भंडार का एक भंडारे का एक तरीका है। तो उनको पता था कि जानवर भी जो है वो हमारे लिए एक तरीके से खाद्य भंडार की ही तरह, तो उसकी वो काफ़ी सेवा करते थे, अच्छे से रखते थे। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, आरंभिक कृषकों और पशुपालक के बारे में हमें पता कैसे चला, कैसे पता चला कि जो आदि मानव थे वो पशु पालते थे और कृषि करते थे। तो शुरुआती कृषकों और पशुपालक के होने के साक्ष्य मिले हैं। ये पूरे उपमहाद्वीप में पाए गए हैं और इनमें सबसे जो महत्वपूर्ण है, यानी सबसे ज़्यादा कहाँ पाए गए हैं, पश्चिमोत्तर क्षेत्र में, आधुनिक कश्मीर में, पूर्वी तथा दक्षिण भारत में। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है। इसके अलावा क्या है कि इस महाद्वीप के विभिन्न भागों में बहुत सारी फसलें उगाई जाती रही होंगी, क्योंकि वहाँ पे क्या है, बस्तियां पाई गई कृषकों की, और ये देखा गया मतलब कि वहाँ पे हड्डियों, पौधों और पशुओं की हड्डियों के नमूने भी मिले हैं। तो उन्होंने इस वैज्ञानिकों ने ये माना कि विभिन्न जानवरों की हड्डियों की पहचान की गई तो पता चला कि वहाँ पे मतलब उन लोगों ने गैस किया कि यहाँ पे जो है ये लोग जानवर को पालते होंगे और इन सब पेड़ पौधों को उगाते होंगे। ये एक सूची है, ठीक है। इस सूची में दिया गया कि कहाँ कहाँ अनाजों और पालतू जानवरों की हड्डियों के अवशेष मिले, किस जगह पे किसके मिले हैं, ठीक है। तो जैसे गेहूं, जौ, भेड़, बकरी, मवेशी, इन सब की मेहरगढ़ में मिले हैं जो कि आधुनिक पाकिस्तान में। इसी तरह चावल, जानवरों की हड्डी के टुकड़े कॉल्ट हवा में मिले, यानी कि आधुनिक उत्तर प्रदेश में, महागढ़ में मिले हैं और ग्रुप क्रॉल में मिले, चिरांद। ये सारे जो नाम है, ये पूरी जो सारणी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा सारे नाम और यहाँ पे क्या मिला है वो आप याद कर लीजिएगा। फिर क्या नेक्स्ट है हमारा स्थायी जीवन की ओर, यानी अब उनका जीवन क्या हो गया, धीरे धीरे स्टेबल होने लगा था, ठीक है। स्थायी जीवन की ओर वो बढ़ने लगे थे। पुरातत्वविदों को कुछ पुरास्थलों पर झोपड़ियों और घरों के निशान भी मिले। कैसे पता चला कि उनका जीवन धीरे धीरे स्थायी होने लगा था? क्योंकि अब क्या है, उन्होंने घर भी बनाने लगे। पहले तो वो गुफा में रहते थे, लेकिन अब वो घर बनाने लगे। घर क्यों बनाए? क्योंकि उन्हें खेती करनी है तो उस जगह पे रहना होगा। तो वो वहाँ पे क्या है, घरों के और झोपड़ियों के निशान मिले हैं, जिसमें क्या है, बुर्ज होम जो कि वर्तमान कश्मीर में, वहाँ गड्ढे के नीचे घर बना के लोग रहते थे, जिसे गर्तवास कहा जाता था। और यहाँ यहाँ पे क्या सीढ़ियाँ भी होती थी उतरने के लिए। यहाँ पे इसलिए रहते थे कि ठंडी के मौसम में मतलब सुरक्षा के लिए आग जलाने की जगह भी यहाँ पर मिली है, ठीक है। फिर क्या था, बाकी चीज़ें देखा गया कि बहुत सारी जगहों से पत्थर के औजार भी मिले हैं जो कि पुरापाषाणी युग उपकरणों से भिन्न थे, यानी पुरापाषाण काल के जो उपकरण थे उनसे अलग थे, इसलिए इन्हें नवपाषाण युग का माना गया। अब अंतर क्या था, इनकी धार और उनको अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी। ओखली और मूसल भी मिले हैं जिनका प्रयोग अनाज और वनस्पति को पीसने के लिए किया जाता होगा। कुछ औजार हड्डी से भी बनाए जाते थे, ठीक है। तो इस समय में कुछ औजार क्या है, हड्डी से भी बनाए जाते थे और जो पुरापाषाण युग के औजार थे उनसे काफ़ी भिन्न थे। ये देखिए इस तरह के जो चित्र हैं इन पे क्या है, इनकी धार इनको पैना करने के लिए पॉलिश वगैरह की जाती थी, तो काफ़ी अंतर था इनका। नवपाषाण युग के पुरास्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन भी मिले हैं, कभी-कभी इन पर अलंकरण भी किया जाता था, ठीक है। तो इसके अलावा क्या मिला, बर्तन मिले में वो चीज़ों को रखने के लिए, संग्रह करने के लिए बर्तन का निर्माण करने लगे होंगे, क्योंकि अब क्या हो गया था, उनका जीवन काफ़ी स्थायी हो गया था, ठीक है। तो अब ये जो बर्तन थे उनका क्या करते होंगे, वो सामान को रखने के लिए करते होंगे। धीरे धीरे लोग बर्तन का प्रयोग खाना बनाने के लिए भी करने लगे होंगे, क्योंकि अब वो शाकाहारी भी हो गए थे। चावल, गेहूं तथा दलहन जैसे अनाज अब उनके आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया था। इसके साथ साथ अब लोग कपड़े भी बुनने लगे थे। इसके लिए कपास जैसे आवश्यक पौधे उगाए जा सकते थे। तो एक क्वेश्चन आता है कि कपास जो है वो कब बनाए, तो उन्होंने नवपाषाण युग जो था, नवपाषाण काल में कपास का आ, खेती करने लगे थे, उससे कपड़े भी बुनने लगे थे।
स्त्री पुरुष शिकार और भोजन संग्रह करने का काम करते थे और हज़ारों सालों के दरमियान धीरे धीरे उन्होंने खेती और पशुपालन भी जो है वो सीख लिया था। तो काफ़ी वो सभ्य हो गए थे, एक स्थायी जीवन जो है वो व्यतीत करने लगे थे। इसके अलावा और भी कुछ रीति रिवाज थे, कैसे जैसे कि विद्वानों ने ऐसे किसानों का अध्ययन किया, इनमें प्रायः कृषक और पशुपालक समूह में रहते थे जिन्हें जनजाति कहते थे। यानी वो क्या है, समूह में बन के रहने लगे थे और जिसको उन्होंने जनजाति का नाम दिया था। विद्वानों ने पाया कि ये लोग कुछ ऐसे रीति रिवाजों को मानते थे जो संभवतः पहले से ही प्रचलित रहे हैं। ठीक है, अब जनजाति क्या होती है? जनजाति के सदस्य, जनजाति के लोग छोटी-छोटी बस्तियों में रहते हैं। ज़्यादातर परिवार एक दूसरे से संबंधित होते हैं और इस तरह के परिवारों के समूह मिलकर जनजाति का निर्माण करते हैं। जनजाति के सदस्य शिकार, भोजन संग्रह, खेती, पशुपालन और मछली पकड़ने जैसे पेशे अपनाते हैं। अक्सर मछलियाँ खेती का सारा सॉरी महिलाएं खेती का सारा काम करती हैं। यानी उस समय में क्या था कि महिलाएं जो थी वो खेती का सारा काम देखती थी, बाकी शिकार किया जाता था और भोजन संग्रह किया जाता था, खेती पशुपालन सब किया जाता था। ठीक है, महिलाएं फसल जो है वो अनाज कूटती थी, फसल पीस वो सॉरी अनाज कूटती और पीसती थी, फसल को देखती थी। पुरुष आमतौर पर पशुओं के बड़े-बड़े झुंडों को चराते थे, यानी पुरुष जो थे वो पशुपालन के काम पे ध्यान दिया जाता था। इसके अलावा गाना, नाच और घरों की सजावट भी उनकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन गया था। क्योंकि अब क्या हो गया था, अब वो काफ़ी जो है सभ्य हो गए थे, सारी चीज़ें का ज्ञान हो गया था, उन्हें मिलजुल के रहने लगे थे, समूह में रहने लगे थे, जनजाति का विकास हो गया था। कुछ व्यक्तियों को नेता भी मान लिया गया था, यानी नेता जो है वो भी चीज़ें का चलन आ गया था। भाषाएं, संगीत, कहानियाँ तथा चित्रकारी भी शामिल हो गई थी अब उनके जीवन में। उनके अपने देवी देवता भी होते थे, पूजा पाठ भी वो करने लगे थे। ठीक है, देवी देवता को भी मानने लगे थे। तो बहुत सारी जो नई चीज़ें हैं वो आ गई थी, बहुत ज़्यादा जो है वो बदलाव आ चुका था अब उनके जीवन में। ज़मीन, जंगल, घर के मैदान तथा पानी पू, पानी पूरे कुनबे की संपत्ति माना जाता था। पानी और जंगल और ज़मीन जो थी इनका यूज़ जो है वो सारे लोग कर सकते थे, जिनका उपयोग सभी एक साथ करते थे। इनमें गरीब और अमीर के बीच कोई ऐसा खास अंतर नहीं था, इसलिए जनजातीय समाज अन्य समाजों से भिन्न होते थे। इन अन्य समाजों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, फिर क्या हुआ, सूक्ष्म निरीक्षण करते हैं अब हम मेहरगढ़ में जीवन मृत्यु का। जैसे मेहरगढ़ में बताया कि क्या है, हमें मेहरगढ़ में पुरास्थल मिले हैं, उनके रहने के अवशेष मिले हैं। यहाँ पे क्या है, गांव क्या होता है, गांव की परिभाषा बताई गई है कि गांवों की ये विशेषता है कि वहाँ रहने वाले अधिकांश लोग भोजन उत्पादन में लगे होते हैं, यानी खेती वगैरह जो करते हैं कहाँ, वहाँ पे कहाँ करते हैं, गाँव में करते हैं। मेहरगढ़ में कैसा जीवन था तो देखते हैं। मेहरगढ़ जो है वो ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ के स्त्री पुरुष ने इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूं उगाना और भेड़ बकरी पालना सीखा था। तो मेहरगढ़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पुरातत्व को विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियां मिली हैं, इनमें हिरण तथा सुअर जैसे जंगली जानवरों की हड्डियां भी शामिल हैं। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हिरण और सुअर। भेड़ और बकरियों की हड्डियां भी मिली हैं। तो ज़्यादातर जो है वो मवेशियों की हड्डियाँ मिली हैं, तो इससे पता चला कि ये लोग जो थे वो मवेशियों को पाला करते थे, ठीक है। मेहरगढ़ में इनके अलावा चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी मिले हैं और प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे थे, जिनमें से कुछ संभवतः भंडारण के काम आते होंगे। यानी वहाँ पे क्या घर भी मिला उन्हें और चार कमरों के घर मिले, चार से ज़्यादा वाले भी मिले हैं। तो आ, मतलब वो क्या है प्रॉपर घर बना के रहने लगे थे। मृत्यु के बाद सामान्यतः मृतकों के संग संबंधी उनके प्रति सम्मान जताते थे। लोगों की आस्था थी कि मृत्यु के बाद भी जो है वो जीवन होता है। तो कब्र बनाने की तो उनकी परंपरा हो गई थी कि कब्रों में वो मृतक को दफनाते थे, लेकिन साथ साथ क्या करते थे वो उनके साथ उनकी कुछ चीज़ें भी दफनाते थे। जैसे इस चित्र में देखिए कंकाल है, कंकाल के साथ आप देख रहे होंगे यहाँ पे पक्षी का भी कंकाल है, किसी जानवर का, तो वो सब इसको साथ में दफनाते थे। उन्हें लगता था ये भी उनके साथ जाएगा, मृतक के साथ जाएगा, ठीक है। मेहरगढ़ में ऐसी कई कब्रें जो हैं वो मिली हैं, तो इससे अंदाज़ा लगाया गया है। पहले और बाद के स्तर, अब देखिए हमें कैसे पता चलता है कि ज़मीन में ये स्तर जो है वो इतने सदियों पुराना है और ये स्तर इतने सदियों पुराना है, तो वो कैसे पता चलता है? तो जब पुरातत्व किसी जगह की खुदाई करते हैं तो वो कैसे समझते हैं कि कौन से स्तर पहले के हैं और कौन से बाद के। तो ये आपको चित्र दिख रहा है वन टू थ्री फोर करके दिखाया है। तो ये जो क्या है टीले से बनते जाते हैं। तो जब टीले की खुदाई की जाती है तो उसका सबसे निचला स्तर सबसे पुराना होता है और उसके बाद के स्तर बाद के युगों के होते हैं। यह ऊपरी तथा निचली तहें आमतौर पर स्तरों के रूप में जानी जाती है। अब देखिए अगर आपने कोई सामान नीचे रखा है, फिर उस पर आपने घर गिरा दिया, ठीक है, घर आपका पूरा गिर गया, उसके बाद उस पर फिर एक नया घर बन गया, उसको तोड़ गया, तो ऐसे क्या लेयर सी बनती जाएंगी ना, और ज़मीन जो है वो ऊंची होती जाएगी। तो इस स्तरों से पता चलता है कौन सा पुराना है और कौन सा नया है। नेक्स्ट है दाओजली हेडिंग, ये इंपॉर्टेंट है। तो दाओजली हेडिंग क्या है? ये पुरास्थल चीन और म्यांमार की ओर जाने वाले रास्ते में ब्रह्मपुत्र की घाटी की एक पहाड़ी पर है। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है आपका, और कहाँ पे ये ब्रह्मपुत्र की घाटी पर है, ठीक है। खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण जो है वो यहाँ पे मिले थे और इनसे पता चलता है कि लोग जो है भोजन के अनाज उगा भोजन के लिए अनाज उगाते थे और साथ ही यहाँ से जेडाइट पत्थर भी मिले हैं। संभवतः ये पत्थर चीन से आया होगा।
इसके अतिरिक्त इस पुरास्थल से काश काष्ठश्म यानी कि प्राचीन लकड़ी जो सख्त होकर पत्थर बन गई है के औजार और बर्तन भी मिले हैं। तो ये भी क्या है, दाऊ दाऊजली हेडिंग, ये भी एक पुरास्थल है जहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ें मिली, जैसे खरल मूसल मिला और पत्थर के औजार मिले, लकड़ी के औजार मिले, बर्तन मिले। तो ये आप याद कर लीजिए इसका नाम और क्या-क्या मिला है ये भी याद कर लीजिएगा। इसके अलावा हम अगर एटलस में तुर्की देखें तो नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरास्थलों में से एक चताल ह्यूतक तुर्की में है। जैसे सीरिया से लाया गया चमक, अब यहाँ पे क्या, यहाँ दूर दराज स्थानों से कई चीज़ें लाई जाती थी और उनका उपयोग किया जाता था। जैसे कि सीरिया से लाया गया चमकदार पत्थर, तो ये इंपॉर्टेंट है कि चमक चक सॉरी चकमक पत्थर कहाँ से लाया गया था, सीरिया से। लाल सागर की कौड़ियाँ, भूमध्य सागर से सीपियाँ। ध्यान रहे कि उस समय तक क्या है, पहिए की खोज नहीं हुई थी, ठीक है। तो पहिए वाले वाहन नहीं थे, लोग सामान खुद या जानवरों की पीठ पर लाद के लाया करते थे। तो ये इंपॉर्टेंट है कि कहाँ से क्या लाया गया था, ठीक है। ये सारे नाम बहुत ज़रूरी है। बस बस यहीं पे ये चैप्टर ख़त्म होता है। सारी इंपॉर्टेंट बात आप नोट डाउन कर लीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए बाय बाय।